हमारी लडाई न्यायाले में सड़क पर संसद में हर जगां जारी रहेगी आम आदमी पार्टी का एक एक कारेकरता हमारा संघर्स आगे भी चलता रहेगा न्यायाले का हम लोग सम्मान करते हैं न्यायाले का जो फैसला आया है उसके बारे में जो वकील साहबान है वो बताएं हो चुकी है देश और दिल्ली के दो सबसे योग्य और अच्छे मंत्री अर्विंद केजरिवाल जी की सरकार के दो सबसे योग्य मंत्री जो उन्होंने सिक्षा और स्वास में अनुकरनी ये काम करके दिखाया आज उनको मोदी जी ने सबस्था तर किया है। जो मनीत से सोदिय लाखो बच्चों को अची सिक्षा दे रहे हैं उनको जेल में डाल दिया। जो ओडानी लाखो करोन का खोटाला कर रहा है उसके जहाज में मोदी जी घुमते हैं। तो यह पर्क इस देश के एक एक नागरिक को समझ में आ रहा है आम आदमी पार्टी के एक कार्यकरता को समझ में आ रहा है लेकिन मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि नरेंदर मोदी जी आपकी इन कारवाईयों से ना तो आम आदमी पार्टी का काम रुकेगा ना दिल्ली की जंता क भरुसा होना चाहिए अभी दो दिन की रिमान बढ़ी है आगे क्या-क्या घटने वाला है उसके लिए उने तैयार रहना चाहिए अलगी जो जावना तरजी की सनुवाई है को रखी है कोड में अभी जावना तरजी पर सनुवाई नहीं किये को मैं देख रहा था कि उन्होंने कुछ सानुवूति लेने की कोशिश किये कोड में लेकिन अगर सभी अपराधी सानुवूति लेने की कोशिश करेंगे तो फिर नयाए कभी हो नी सकता उन्हें तोत्यों पहरादय चाहिए अगर उन्होंने अपराद किया है जैसा नियाएक इजंसी का दावा है तो उसको सजा के लिए उनको तयार है ना चाहिए अपराधी के अनुसार नहीं होती है लेकिन दुरभागे से जिस तरह का परदेशन भाहर हो रहा था और जिस तरह की हरकते वो कर रहे हैं तो मुझे तो दो लएने जाद आती है कि साफ दामन का दोर अब खत्म हुआ ये आप वाले धबों पे गरूर करते हैं